दिन की शुरुआर पानी से करें सवेरे उठते ही सबसे पहले पानी पिये स्वामिर आम देव जी इसी सूत्र को दूसरी भाषा में कहते हैं उशा पान करें उशा पान का मतलब ही यह है कि सुबह चार विजी के आसपास उठना और उठते ही पानी पिना दाद नहीं साफ करना मूँ नहीं दोना कुला नहीं करना पहले पानी पिले दाद ही साफ करने है तो रात को साफ करके सोई कुला करना है तो रात को कुला करके सोई सुबह उठते ही पानी पिले क्यों बीना है दो कारण पहला कारण है रात बर आप सो गए तो मुह में लार बने वो इकटी हो गए दोनों तरफ परपूर मात्रा में इकटी हो गए अब आप उठते ही पानी पीलेंगे तो सब अगर जाएगी और दाथ साफ करने लगेंगे तो यह सब बाहर निकल जाएगी थूखना पुड़ेगा इसलिए उठते ही दाथ साफ निए जड़ना मुह नहीं दोना पहले पानी पीले ताकि सब लार अंगर चली जाएगी सुबह की लार जो है ना बहुत एलकिलाई है, बहुत जारा है, सुबह की लार का मैंने pH निकाला तो 8.4 के आसपास, इतना एलकिलाई है, और ये इतनी medicinal property वाली है सुबह की लार, कि कहीं भी आप इसको apply करिये, इसके medicinal result है, बहुत लोगों को आज के दमाने में खास-खास बीम तो उनको आप बोलिए सुबह सुबह की लार हाथ में लगा के ऐसे मालिश करना, हलकिलाई है, तीन-चार महीने करा दीजिए, डार्ट सर्क्री निकाल जाते हैं, किसी को आँखों में चश्मा है, और वो हटाना चाहते हैं, तो सुबह की लार को आँखों में लगाए काजल की तरह से, आपका चश्मा उतर जाएगा, क्योंकि चश्मा आँख में लगता ही तब है, जब आँख के लिक्विड की ऐसी डिटी बढ़ी हुई है, और ये लार अलकिलाई है, ये ऐसी डिटी को ऐसे ही कंट्रोल करना चाहता है, सुबह की लार का और बहुत अच्छा एप गई है, और वो जल्दी ठीक नहीं हो रही है, आप सुबह की लार उस पर अपलाई कर दो ठीक कर देता है, और कही तरह से इसका उप्योग होता है, जैसे किसी को कील महा से हो जाएं, पिंपल्स हो जाएं, और बहुत खराब चेहरा हो जाएं, उनको कहिए सुबह की लार से हाथ जड़िया था, तो ठीक हो गया, लेकिन निशान नहीं मिट रहा था, और उस पेशेंट, वो पेशेंट को जरूरी था, वो निशान मिट नहीं चाहिए, वो पेशेंट एक लड़की थी, उसकी शादी होने वाली थी, तो उसके घर आपे सब परेशान थे, कि परेशान नहीं, टैक्स प्री है, कॉस्प्री है, साइड इवेक्ट नहीं है, एकस्पाइरी डेंट कुछ नहीं है, आप कर लो इसको, तो उसने किया, यह मित रूप से किया, साथ से आठ महीने में जले हुए का सारा निशान बिट गया, इसके लिए तन नॉर्मल होगी, आ और चोट को चाट कर वो ऐसे ठीक कर लेते हैं, गाय अपने बच्चे को चाट चाट कर उसकी सारी बिमारी मिटा दे लिए, मनशुभी कर सकता है, बस इसमें थोड़ा सेंसिबल होने की जरूरत है, मैंने बहुत पेशेंट पे इसके एकस्पेरिमेंट किये हैं, एक पेशें तो सुबह की लार के बारे में मैंने बच्पन में सुना था, मेरी दादी बोलती थी कि इसको थूपना नहीं, नहीं तो पाप पड़ेगा, ऐसा बोलती थी मेरी दादी, अब वो उसको समझ में नहीं है, वो इसको समझ में नहीं है, वो इसको समझ में नहीं है, वो इसको सम और उससे भी जादा वेस्ट कर रहे हैं घुटका ठाके तप़ा कुखा के जगे जगे ठूप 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 तो शड़ गंदा कर रहा है शरीर का नुकसा आपके शरीर में भगवान ने ऐसी व्यवस्था दी है आप भगवान का धन्यवाद मेरे पास दो पेशेंट ऐसे हैं जो कैंसर की लास्ट स्टेज में हैं और उनके बचने की संभादना बिल्कुल ना के बराबर है क्योंकि उनकी लार ग्रंतिया पूरी तरह से खतम हो गई हैं अब उनको चाय भी पिलाओ दूद भी पिलाओ तो सब बाहर आ जाता है कुछ भ अमेरिका में कुछ कंपनिया हैं जो लार का बिजनिस करें वो मनुषी की ही लार होती है उसको जैसे शैंपू का शैषे होता है ना उसमें भर के बेचते हैं पाँच मिली ग्राम का एक शैषे दस हजार होता है तो वो दोनों के ऐंसे प्रेशन हर दिन दस से 12 शैषे कंजू लेगिन वो अपने संतोश के लिए करते जरूर है ये का तो बगधान ने आपको ये विवस्था दी है इसको खराब मत करना अब ये विवस्था खराब कहा होती है और पैसे होती है वो जरूर लार बनना सबसे ज Shadda कम होता है तब जब आप कोई ऐसी वस्तू का उपयोग करें अपने मुह में अब एसी कौन सी वस्तू है हमारे जीवन में आप जितने भी टूथ पेस्ट करते हैं ये सब ऐन्टी आलकिलाई यह सब आपकी लार की उत्पन करने की छमता को घटाते हैं कॉलिगेट हो, क्लोजप हो, प्रपसिडेट हो, सिवाका हो, फॉर अंसो सारे के सारे टूथ पेस्ट ऐसे हैं जो एलकले निट्री को घटाते हैं इसलिए मेरी आपके रिक्वेस्ट है कि पेस्ट मत करिए क्योंकि आपकी लार बनना कब हो जाए जाए जी पेस्ट करने से और पेस्ट में ऐसा क्या है जो लार को घटाता है पेस्ट में किमिकल मिलाए जाता, उसका नाम है sodium laurel sulfate ये sodium laurel sulfate को जहर माना जाता दुनिया में ये थोड़ी भी मात्रा में जीप पर आप डाल दें तो लाड बिंतियों को सुखा देता पूरी तरह से इसलिए दुनिया में जो भी sensible doctors हैं दातों के, dentists वो सब brush करते हैं, brush को कभी paste नहीं लगाते हैं अमेरिका यूरोप के बहुत सारे dentists को मैं जानता हूँ through email और मैं उनसे बार बार पूचता हूँ आप क्या करते हैं पेशन्ट को क्या बताता हैं, वो क्या थे हैं वो कहते हैं, we do not use any toothpaste, हम नहीं use करते हैं, हम ये इस्तेवाली नहीं करते हैं, क्यों? Statutory Warning, वैदानिक चेताव में उस पे लिखा होता है Please keep out this colligate from the reach of the children below 6 years छे साल से कम उमर के बच्चे को ये colligate नहीं देना Second statement होता है In case of accidental ingestion, please contact immediately poison control center और गलती से बच्चे ने ये paste कर लिगा तो तुरंथ भूस्पिटल लेके जाना उसको Third warning होती है If you are an agent, then take the paste on your brush at your own risk in pea size Pea size बने, चने या मटर के दाने से भी छोटा इतनी सी मात्रा में ही brush पर paste लेना वो भी अपने risk पर लेना इतनी sharp warning print होती है toothpaste Hindustan में क्या होता है? इसका उल्टा होता है TV में दिखाते हैं brush भर भर के paste अमेरिका में का तुम बिल्कुल थोड़ा सा ले क्योंकि इसमें sodium laurel sulfate है और वो आपकी लार उत्पादन शमता को खतम कर देगा तो थोड़ा सा ये लेना हमको TV बताता है brush भर भर के लेना और दिन में तीन तीन बार लेना सुबह भी लेना दुपेर को लेना शान को लेना तो ये टीवी के जो advertisement है जिसके हम फसे हैं इसमें से बाहर निकले जो sensibility है और आपकी intelligence है उसका use करिए लार को बढ़ाने वाली चीजों से दाख साथ करिए ना की घटाने वाली चीजों से तो आप उरेंगे कौन सी चीज़ा है जो लार को बढ़ाती है नीम का दातुन सबसे ज़्यादा लार बढ़ाता है करके देख भीजिए नीम के दातुन को जैसे आप दात के बीच में फसाएंगे तुरंत लार बनना शुरू हो जाए नॉर्मल जितनी बनती है उससे तीन पुना जादा बने ली करके देखे और जैसे जैसे आप उसको चबाते जाएंगे लार का प्रड़क्शन बढ़ते ही जाएगा बढ़ते ही जाएगा इसलिए बेस्ट क्वालिटी है नीम का दातुन एसे ही बबूल का दातुन बबूल का दातुन जितना चबाएंगे लार का उस्षाजन उस्ष्ठाई बढ़त keh फिर आप बोले लीव का दातुन चबाते समय लार को क्या करना पीते रहे है उसको धूकिये मत आपको इतनी क्वालिटी है उसमें एक तो नीम का रस आ गया, उपर से लार भी है, दोनों बेस्ट अल्किलाइन प्रॉडक्ट है नीम के दात उनको चबाते हुए जो लार को पी सकते हैं मैं उनको स्टाम पेपर पर लिखके दे सकता हूँ जित्विगी में डाइविटीज कभी हो नहीं सकती है अर्थराइटिस होगा नहीं को दिया, क्योंकि एसीविटी बढ़ेंगे नहीं ब्लड की अलकिलाइट रहेगा और ब्लड अलकिलाइट रहेगा तो डाइविटीज, अर्थराइटीज, हर्टेटेक, कार्डियकर, स्प्रेड, एम्डरेज, पेरलिसिस, कुछ नहीं होने वाला इसलिए नीम को भारत में दातुन के लिए सबसे अच्छा मानगा